36 गड़ का खास बुलेटिन और इस बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे कलेक्टर SP कॉन्फरेंस की जो की आज दूसरा दिन है सभी जिलो में SP के साथ बैठक आज है मुक्य सचिफ, DGP, कमिशनर, IG, कलेक्टर और SP इस बैठक में शामिल होगी तो ये महत्वपून कॉन्फरेंस है सुबह 10 बजे से ये बैठक शुरू होगी मुक्य मंत्री विश्णू, देव, साय ये बैठक लेने वाले कानून व्यवस्था समित अलग-अलग विशियों पर चर्चा होगी जिलों में कानून व्यवस्था की गहन समिक्षा हो तो आज दूसरा दिन है इस कॉन्फरेंस का इससे पहले भी कल इसी तरीके की कॉन्फरेंस हुई थी और इस कॉन्फरेंस में तमाम अधिकारी जोड़े थे आज फिर से पुलिस अधिक्षकों से सवाल किया जाएगा अनसुलजे अपराद की जानकारी ली जाएगी महिलाओं और बच्चों के विरुद अपराद जो घट रहें उस पर जवाब तलब किया जाएगा कानून व्यवस्था की स्थिति की जानकारी ली जाएगी और इसके साथ साथ नार्कोटेक्स अपराद पर भी जानकारी ली जाएगी तमाम सवाल पुलिस अधिक्षकों से किये जाएगे नकसलवाद पर भी समस्या जो बढ़ रही उसको लेकर भी सवाल किये जाएंगे और जादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी शिखर दिवांगन लाइव जुड़े हैं सीधा उनकरो करते हैं शिकर यहाँ पर यह महदवपूर्ण कॉन्फरेंस होने वाली जिसमें तमाम अधिकारी जोड़ने वाले हैं सुबह दस बजे से बैठक शुरू हो जाएगी मुख्यमंत्री बैठक लेने वाले हैं इस बार की जो दूसरी कॉन्फरेंस है इस बैठक में क्या कुछ अलग होने वाला है देखे कलेक्टर SP कॉन्फरेंस का आज दूसरा दिन है कल जिस तरह से कलेक्टर समेत जिला पंचाय सीओ और तमाम अधिकारीयों के साथ प्रदेश की स्थितियों को लेकर चर्चा होई थी और आज प्रदेश के मुख्य सची डेजीपी संभागायुक्त SP कलेक्टर समेत तमाम पुलीश विभाग के बड़े अधिकारी है वो इस बैठक में मौजूद रहेंगे और जहिसी बात है कि जब प्रदेश के जो SP और प इस बैठक में अब मुख्यमंत्री विष्णोदेव साय खुद अधिकारियों से पूरी वस्तु इस्थितिक की जानकारी लेते हुए नजर आएंगे इसमें इस बात का जिक्र किया जा रहा है कि महिलाओं को लेकर जो अपराध हुए हैं उन्हों अपराधों की समिच्छा क की जाएगी इसके साथ ही नार्गोटिक्स एक्ट को लेकर भी समिच्छा की जाएगी अलग अलग जीलों में जिस तरह से कानून विवस्ता है उसकी पूरी जानकारी मुख्यमंत्री विष्णोदेव साय लेते हुए नजर आएंगे को मिलाकर देखा जाए तो कानून विव को लेकर चर्चा होती हुई नजर आएगी बहुत महत्यपूर हो जाता है और प्रदेश की कानून विवस्ता को लेकर चर्चा होगी तो आने वाले दिनों में प्रदेश में कानून विवस्ता सुधरती हुई भी नजर आएगी जी बिल्कुल शिकर और इसके अलावा जो व